इसको भी समझा जाएगा एक एजामपल लेते हैं तो ज्यादा समझा पाऊंगा अच्छे से तो जो मैं अब एजामपल लेके चल रहा था वो क्या था यार टू पोर शेक्स एट अप्टू जहां तक जा सकते हो लास्ट तरम यह नहीं पता है मैं डॉट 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 छोट रहा हूँ यहां पर अभी आप देखना एनध टरम अप पढ़ते हैं इसको यहां पर फिर से लिखनेता हूँ ना तो यह मैं यहां पर फिर से लिखनेता हूँ एन इसकोल टू क्या होता है ए प्लस एन माइनस वन इंटू डी ठीक है यह रहा हूँ इनटरम का फोर्मूला है लेकिन यह है क्या हूद लब क्या समझ जबते हैं इससे तो मान लिजे कि मैं आपको सवाल देता हूँ कि भाय ए फोर है और मैं अगर छोड़ी ए फाइब तो ए टेन दो दूर है अभी आपसे मैं पूछता हूँ ए फाइब निकालो तो कैसे करो गया एट में बस दो जोड़ दोगे तो बोल दोगे सर दस है लेकिन यह कब तक किजिएगा अगर मैं आपसे पूछ देता हूँ कि ए टेन यह फोर्मूला तो चली इसको यूज करना सीखते हैं मेरे पास जैसे एक्जामपल है मेरे पास पहले तो यह जोड़ा सा एक्जामपल यह सौल कर लेता हूँ तो एक कैसे निकालेंगे तो मतलब जिन यह करता क्या है जो टम मुझे निकालना है कोई हमें सवाल देता है कि भ अपको 30, 40, 50 मतलब जो भी तो in generalized किया हुआ है तो एन थ टर्म मोलते है इसको कोई भी टर्म हो सकता है आप मानलो कि आप लाइन में खड़े हो और आप 20th पोजीशन पे हो तो वैसे ही an का value क्या हो जाएगा वहाँ पर 20 हो जाएगा तो चलिए अब बात करते हैं मुझे निकालना है an तो इस एक मुने पास example है थोड़ा अच्छे समझ लेंगे एक question है मेरे पास तो मैं यहाँ पेस को खीषता हूं देखेगा आप हो दिख रहा होगा यह मेरे पास question है कि अब बताईए 10th term of ap 10th term of ap this तो सबसे पहले ap में जो समझाया है थोड़ा इससे explain कर देता हूं ap होता क्या है 8-5 देखे 3 आता है 11-8 भी 3 आ रहा है 14-11 भी 3 आ रहा है तो डी कितना हो गया हमां दी इसकल टू 3 है डी इसकल टू 3 है कैसे निकाला मैंने या कोई दो टम नेक्स टम से पिसे वले टम हो घटा के जैसे कि मैंने अब ले लिया या तो आप यह भी ले सकते हो न सबका तो सेम बराबर है तो अब ले सकते हो ए 3-8 भी ले सकते हो ए 2-1 है 8-5 इसकल टू 3 अगर यहां से भी गरूंगे तो ए 3 है 11-8 इसकल टू 3 है ना तो बैसे कि लिए समझाने के लिए कर रहता हम है तो डी मुझे पता है डी आ चुगा है मेरे पास 3 फर्स्टम मुझे चीए क्योंकि फॉर्मूले में फर्स्टम है और डी है इनका भेलू दिया हुआ है कैसे दिया हुआ है यह भी बताते हैं इस से खुश्रा क्लियर खेल लेता हो है ना बी गेवन है हमारे पास और अब देखीए यह भी पता है यह फर्स्टम को बोलते है तो यह यहाँ पर 5 है और हमें निकालना है कौन सा टम निकालना है यार 10 टम तो इनका वेलू क्या हो जाएगा कुछ भी ले सकता है तो इन इसकल टू 10 ऑकी तो हमें निकालना है 8 टेन इतो निकालना है देखिए 10 नंबर नहीं यह नाम है यह नाम है जैसे मेरे नाम विशाल है आपका नाम कुछ होगा एक सब्सक्राइब एक नाम है इसको मैंने देखा है बच्च्छ शॉल्यूशन में लेते हैं इसको सॉल्व करने लगते हैं इसको नहीं यह तो नाम है बस एटे निकाल रहे हैं अपन एक मैं डालता हूं फॉर्मुले में ए प्लस इन पता है मुझे 10-1 और डी पता है 3 जब अब इसे सॉल्व करते हो तो आएगा 5 प्लस 27 इसकोल टू 32 तो देखिए ऐसे यह होता है एने टर्म मतलब एने टर्म यहीं बताता है वहीं आपको एक एपी दे दिया गया है और आपसे पूछता है कि ट्वेंटी टर्म बताओ जैसे में यहां पे 10 था हैंडे टर्म बताओ तो आप कितना एड करोगे एपी में करते हैं ए और डी का यूज करके जो टर्म हमसे पुछा गया है ठीक है तो यह था एने टर्म का कॉंसेप्ट यह अब बात करते हैं समेशन का समेशन